अब आज एक नया डिसकेशन जोमेट्रिक प्रोग्रेशन का और एक्सरसाइज है NCRT की 9.3 चैप्टर का नाम समझ गए होंगे आप सिक्वेंस एंड सिरीज इसमे डिसकेशन करना है तो सबसे पहले जैसे आपको AP तो मालूम है कि AP क्या होती है यह GP आपके लिए इस साल नया है तो GP जो जो जोमेट्रिक प्रोग्रेशन है जोमेट्रिक सीवीज है इसमें हर नंबर बाद वाला जो नंबर है वो पहले नंबर में कुछ special value multiply करने से आता है तो माल लिजए कि यह जो second term है यह R multiply करने से आई थर्ड टर्म जो है इसकी फिर R multiply करने से आई तो जो आपकी जो successive terms है वो R multiply करने से आती है वहाँ add करने से आती है या multiply करने से आती है ये कौन से number की term है आपकी ये आप देखें ये पहले number की term है ये कौन से number की term है ये दूसरे number की term है दूसरे number में power कितनी है 1 तीसरे number में power कितनी है 2 चोथे number में power कितनी है 3 तो जो आपके पास nth number होगा उसमें power कितनी होगी आपकी एक कम होगी A into R to the power N minus 1 तो ये एक GB है ये आगे तक भी जाएगी लेकिन अभी हमने अपने interest में इसको यहीं तक लिया है Nth term तक आप जानते हैं कि TN भी इसे कहते हैं और कभी-कभी इसको last term भी कहते हैं तो TN is what? TN देखें आप TN is A into R to the power N minus 1 A is called first term और R को क्या कहते हैं? What is R? तो R जो है इसमें है T2 upon T1 T3 upon T2 and so on and this is called common ratio वहाँ पर आपने common difference पढ़ा है यहाँ पर common ratio common ratio TN को आप मालूम है इसको Nth term कहते हैं और कभी-कभी इसको last term भी कहते हैं यह आपका formula है Nth term का अब अगर दो GP हैं आपके पास और दो GP को आप add एक GP को आप add करना चाहते हो एक GP की term सारी add करना चाहते हो इसके sum का formula निकालना चाहते हो तो sum का formula भी हम लगे हाथ निकाल देते हैं और आप enjoy करेंगे आपको बहतर लगेगा तो sum का formula डिराइव भी कर लेते हैं फिर आप उसके बाद उसको ध्यां मतले formula डिराइव करना थोड़ा सा जरूरी है और sn माल लीजे कि sum का जो value है वो sn है n terms की series है a r a r a plus a r a r square अब 2 hat a r n minus 1 बिल्कुल आसान है थोड़ी देर का काम है मत 2 से 3 minute का काम है बहुत ज़्यादा समय लगना नहीं है अब इसमें आप r से multiply कर दें इसको तो यह हो जाएगा पहला term a r लेकिन उसको लिखेंगे यहाँ पर नहीं उसको यहाँ लिखिए आप a r जब इसको भी आप r से multiply करेंगे तो वो लिखेंगे इसके नीचे तो जो इसके पहले वाली term होगी a r to the power n minus 2 होगी तो वो यहाँ पर आ जाएगी कहां आ जाएगी यहाँ a r to the power n minus 1 और इसको जब आप multiply करेंगे तो यह यहाँ आ जाएगी a r to the power n इसको फिर subtract कर दें बस आपका formula दोस्तों आ गया और जैसे यह आपने subtract किया तो देखो यहाँ क्या common आ रहा है s n common 1 minus r s n common क्या बचेगा यहाँ जब आप subtract करेंगे तो a बचेगा यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा यह cancel हो जाएगा इसके पीछे वाला पीछे वाले सो जाएगा आखरी में वो बचेगा एक आमल ने लिया 1-R to the power N upon इसको यहाँ बेज दें तो यह Sn का value आगे यह आगया दोस्तों आपका formula यह formula है formula for end terms end terms का formula है लेकिन इस formula का use जब करते हैं जब R की value क्या होती है less than 1 होती है अगर R की value 1 से ज़्यादा हो तो formula तो यह होता है पर केवल उसमें से उपर से minus common ले लेते हैं तो जब उपर से minus common लोगे तो यह हो जाएगा R to the power N minus 1 और नीचे से भी minus common लो तो यह हो जाएगा यह formula जब लगाई है जब आपका R का value 1 से ज़्यादा हो और फिर वैसे दोनों एक ही जैसे हैं आप कभी भी किसी को भी apply कर सकते हैं no issue अब R का value 1 हो तो क्या होगा अगर R का value 1 है तो S n क्या होगा आपका S n होगा A plus A r A into 1 A r square A into 1 square A into 1 to the power N minus 1 तो यह सारी values तो A हो गई न A plus A plus A A और कितनी बार हो गई N times हो गई तो यह value हो जाएगी N into A तो फिर यह formula नहीं लगेगा क्योंकि R is equal to 1 रखेंगे तो denominator में 1 minus 1 0 हो जाएगा इसलिए नहीं लगेगा तो जब R की value 1 होगी तो यह formula लगेगा तो दोस्तों यह थे derivation sum के और term के अब हम question करते है 9.3 exercise के काफी अच्छे questions है और अच्छा foundation बनेगा NCRT पे हमने focus किया है NCRT को target किया है पहला question है find 20th term question number 1 देख रहे हैं जो first question है उसमें T20 निकालना है और TN भी निकालना है series आपको दी हुई है 5 by 2 5 by 4 5 by 8 and so on यह क्या होगे आपका यह A हो गया R क्या चीज है R है T2 upon T1 और T3 upon T2 दोनों का करके देख लें आप अगर बराबर आएगा तो ओके तो हो जाएगा 5 by 4 5 by 2 देखो आप यह Cancel क्या होगा यह क्या आएगा आपके पास 5 से 5 Cancel 2 से 1 by 2 आजाएगा T3 upon T2 भी देख लें आप तो T3 upon T2 भी देख लेंगे तो यह क्या होगा आपका 5 by 8 upon 5 by 4 तो यह भी आपका 1 by 2 आएगा तो इस ओके R की value 1 by 2 fix है अब आपका formula है TN is equal to AR to the power N minus 1 इसमें पहले N की जगे क्या डाल दे या पहले TN निकाल देते हैं पहले इसको निकाल देते हैं तो TN की value होगी A means 5 by 2 R मतलब 1 by 2 to the power N minus 1 चाहें तो थोड़ा सा simplify कर लें इसको ऐसा लिख लें 5 upon 2 और 1 to the power N minus 1 और 2 to the power N minus 1 अब यह power add कर दें तो यह हो जाएगा 5 upon 2 to the power N यह तो आपका आगया दोस्तों TN पर अगर आप T20 निकालना चाहते हैं 20th term तो N की जगे आपको 20 रखना पड़ेगा तो इस तरीके से यह आपका answer हो जाएगा जैसे आप T20 रख देंगे N की जगे 20 रख देंगे तो आपके पास T20 आएगा 5 upon 2 to the power 20 यह आपका answer था दोस्तों अब आपका question number 2 2 बहुत आसान सवाल है 1, 2, 10, 11 जो है वैसे तो अल्मोस्त सारी exercise ही सरा ले फिर भी यह जो basic question से तो बहुत आसान है find 12th term of a GP आपको जो question number 2 दिया है इसमें 12th term पुझी है आपसे और जो आपको दिया है T8 दिया हुआ है 192 T8 क्या दिया है 192 और R की value दिया है 2 common ratio 2 दिया है तो T8 क्या होता है T8 होता है AR to the power 8 minus 1 192 और R की value कितनी यह 2 है तो यह हो जाएगा A into 2 to the power 8 minus 1 7 यह AR की value यहां रख भी और यह आजाएगा आपका 192 तो यह हो जाएगा A 192 upon 2 to the power 7 2 to the power 7 याने 2 to the power 6 होता है 64 तो 128 हो जाएगा cancel भी बाद में कर लेंगे हम अब हमें T12 निकालना है तो T12 क्या होगा T12 होगा A R to the power 12 minus 1 A की value डाल दे 192 और यह 2 की terms में रखना है तो वो भी 2 की power में ही रख दें कोई दिक्कत की बात नहीं R कितना है आपके पास 2 और 12 minus 1 कितना होगा 11 तो यह आजाएगा 192 इंटू टू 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 दा पावर 11 यह value तो मेरे खाल से आप calculate कर ले यह क्योंकि वो मुझे भी calculate करना पड़ेगी आपको भी calculate करना पड़ेगी तो वही आपका answer 192 इंटू 16 आप multiply कर ले तो आपका answer आ जाएगा 2016 यह आपका हो जायेगा 1600 यह ओर यह आपका 16109 144 पर मेन आपका 1600 और यह नाय है ओर 144 एसथिन आपक software जीरो और यह आजाएगा 32 तो यह आप एड़ कर दें तो यह आपका एड़ीशन आ गया आप अपने तरीके से एड़ कर लें इसमें तो कोई इशू की बात नहीं है तो यह मेरे तरीके से हो सकता आंसर गलत भी हो कैल세요 उता प्लीजs रेक्टिफाइड आप क्ोवेस्टन नमबर त्री जो है इसमें दिया है फिफ ट्रम इलेवन ट्रम त्र WAR इंसर इसमें इसमें पीट की वेलीं क्यों दीए एलेवन की वेलु है सभी पी दिये क्यूंद ये और यह लिखने वाला थे हैं उन्हें और अमें प्रूव करना है क्या प्रूव करना है और प्रूव करना है आपको Q square is equal to PS, तो यह तो बहुत सरल सवाल है, बिल्कुल आसान सवाल है P क्या, आपका fifth term P है, तो यह हो जाएगा AR 5 minus 1 8 term है तो AR 8 minus 1 यह है AR 11 minus 1 अब आप बिल्कुल आसान सवाल है, इसमें कुछ करने जैसा है नहीं खास, फिर भी हमने उठा लिया इसको करते हैं, तो यह आजाएगा AR to the power 4 is equal to P, और आपके पास S है, तो S पहले लिख लें अब, S अगर पहले लिख लेंगे तो यह हो जाएगा AR to the power 10, अब इसको दोनों क multiply कर दें, तो यह आजाएगा आपका P into S, और यहाँ पर आप multiply करेंगे तो यह हो जाएगा, A square R की power add हो जाएगी, R की power 10 plus 4, 14 हो जाएगी, इसको क्या लिख सकते हैं, आप PS, AR to the power 7 का square, और यह AR to the power 7 क्या है, Q है, तो यह हो गया, PS is equal to Q square, तो यह था दोस्तो question number 3, अब question number 3 के बाद naturally, क्या आता है आप जानते हो, question number 4, हमने promise किया है कि सारे questions आप से discuss करेंगे, कोई question में आपको confidence आता है, तो तुरंद से आप उसको skip करके आगे बढ़ सकते हैं, it is up to you, आप खूब practice करें, खू और आगे बढ़े, और चैनल को like, share, subscribe जरूर करते जाएं, दोस्तों तक बात पहुचाएं, वहां तक बात पहुच जाएं, जहां तक बच्चों को सुविधाय नहीं मिलती, जहां बच्चे deprived feel करते हैं, इसमें दिया है, fourth term of a GP is square of second term, fourth term of a GP, GP का question है, T4 is T2 square, यह GP का question है, आ होगी मैं पूरा question लिख नहीं रहा हूँ, fourth term is square of second, and the first term is minus 3, find seven term, first term is minus 3, T1 is what, minus 3, T1 को क्या बोलते हैं, a बोलते हैं, तो यह a आगे आपके पास, और आपको क्या निकालना है, seventh term, यह question है, seventh term is question, तो T4 क्या होता है, आपको मालूम है, आपके, a r 4 minus 1, a into r to the power 4 minus 1, केवल r की पावर है न, ध्यान रखिएगा इसको, यह हो जाएगा, a into r 2 minus 1, और whole square है, तो यह हो जाएगा, a r q, a square r to the power 1, तो यह r का भी square हो गया, a से यह a cancel कर दे, r square से देखिए, यह r square है, r square से यह cancel कर देंगे, तो यह r बचेगा, r is equal to कितना हो गया, यह आपके पास, a, a कितना है आपके पास, a is minus 3, तो r b कितना हो गया, minus 3, आप से क्या पूछा है, t7, t7 क्या होता है, a r to the power 7 minus 1, तो यह हो जाएगा, minus 3 into minus 3 to the power, 7 minus 1, तो minus 3 to the power, add कर दें, यह 1 है, और यह 6 है, तो minus 3 to the power 7, अब आप चाहेंगे, तो value भी निकाल सकते हैं, मेरको भी नियादे कि क्या value होती है, 729 into 3 होती है, 729 into 3, क्योंकि 3 to the power 6 की value यह आदे, तो यह हो जाती है, 729 into 3, तो आप multiplication का बंड़ा अच्छा कर सकते हैं, चाहें, तो इसे कर लें इसको, minus 730 minus 1 into 3 कर लें, ऐसे करके आप आराम से कर सकते हैं, तो यह हो जाएगा आपका, 0, 9, 21, minus कितना करना आपको, 3 into 1, तो यह 3 जब इसमें से minus करेंगे, तो 87 हो जाएगा, तो यह आएगा मेरे ख्याल से answer, calculation को mind मत करना हो सकता, मिरसे calculation गलत भी हो जाती है, अब question number 5 में तीन पार्ट से हैं, और time मैं देख लूँ आपका, oh my god, यह तो बहुत कम समय में हमने बहुत अच्छा कर लिया, अभी लगवग 17 ही minute हुए, 17 मिनिट में हम यहां तक आगए हैं दोस्तों, तो देखे, 30 मिनिट में चाहता हूँ आपके, अब 30 मिनिट में देखे हम कहां तक पहुच जाएंगे, और मुझे उम्मीद है कि आप remarkable करेंगे, फिफ्त में तीन पार्ट हैं, तो आप मुझे से कोई एक, मैं B पार्ट और C पार्ट या A पार्ट कर देते हैं, A करना अच्छा रहता है, सबसे पिल ए कर देते हैं, A में आप से पूच रहा है, कि क्या पूच रहा है, if nth term of 2,2,4 and so on is 128, 28, तो then find n, थोड़ा question अलग घुमा के लिख दिया है, find n, तो यह बिल्कुल आसान question है, आप भी बहुत आसानी से कर सकते हो, A हो गया हमारा 2, R क्या हो जाएगा, 2 root 2 divided by 2, यह cancel root 2 आया, 4 upon 2 root 2 भी आना चाहिए, 4 upon 2 root 2, तो यह 2 से cancel करेंगे 2, root 2 से इसको cancel करोगे, फिर root 2, तो यह भी आगे root 2, तो R की value finally decide होगे root 2, अब हमारा TN का क्या formula है, यह TN है दोस्तों, this we shall consider TN, इसको एनेक्टर माल लेंगे, TN का formula A R to the power N minus 1, तो यह हो जाएगा 128, A का value 2, यहाँ लिख दे root 2 to the power N minus 1, 2 divide कर देंगे इससे, तो यह 64 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका 64, बिल्कुल आसान है, मजा आ रहा होगा आपको करने में, मुझे पूरी उम्मीदे, 64 हो गया, यह root 2 है, तो 2 to the power 1 by 2 लिख दें, और whole to the power N minus 1, 2 to the power N minus 1 by 2, law indices से, कौन सा law, whole to the power N को A to the power M into N लिख देते हैं, यह rule लगाया, पर इसको लिख दें, 2 to the power 6, अब यह powers equate कर देंगे, तो 6 is equal to N minus 1 by 2, यह 2 उदर चला जाए, 6 to the power N minus 1, फिर minus 1 को उदर भेज दें, N is equal to 13, तो यह था दोस्तों, फिप्त का A, अब मैरे जैसा आपसे कहा था कि फिप्त में 3 पार्ट है, तो फिप्त का C जो है, वो भी almost B और C, B एक जैसे ही हैं, फिर भी C हम देख लेते हैं, C मैं आपसे पूछ रहा है, कि which term is this, 1 by 3, 1 by 9, 1 by 27, अब 2, 1 upon 19683, ठीके, तो N की value निकाल नहीं है, तो अब मैं direct थोड़ा कर देता हूँ, यह क्या हो गया आपका, यह A हो गया, यह क्या हो गया आपका, TN कह दो या L कह दो, A की बात है, TN क्या होता है आपका, AR to the power N minus 1, AR to the power N minus 1, तो यह आपका आजाएगा, TN की जगे, 1 upon 19683, और यह हो जाएगा 1 by 3, R निकालना है आपको, तो इसमें क्या multiply करेंगे कि यह I, 1 by 3 into 1 by 3, इसमें क्या करेंगे, तो 1 by 9 into 1 by 3, तो R की value हो जाएगी, 1 by 3, तो यह हो गया आपका, आप 3 चाहें तो उधर भेज़ देंगे, तो 3 उधर भेज़ देंगे, तो यह हो जाएगा, 3 upon 19683, और यह हो जाएगा, आपका 1 by 3 to the power, N minus 1, तो यह आगे आपके पास, अब 3 से इसको पहले cancel करना पड़ेगा, तो इसको कोई खास बात नहीं, 3 से इसको cancel कर देते, 3 6 जा, 18, फिर आएगा, आपके पास remainder 1, तो 1 और 6 मिला के 16 हो जाएगा, तो 3 5 जा 15, फिर 1 और 8 18, तो 3 6 जा, 6 5 6 1, अब इसको क्या लिख सकते हैं, तो आपको इसको 3 की power में लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर यह क्या लिखा हुआ है, 3 की power में लिखा हुआ है, तो मेरे ख्याल से आपका ऐसा आएगा, मैंने कुछ कुछ अभी किया था, 3 to the power 6 का मैंने आपको बोला था न, 729 आएगा, और जब 3 की power 7 थी, तो something 200 कुछ ऐसा आया था, फिर यह 8th power में आ जाएगा, तो यह मैंने तो डिरेक्ट लिख दिया हो सकता है, गलती हो तो आप सुधार लेना, तो N-1 की value हो जाएगी 8, तो N की value, 100% शोरू, यह 3 की power में आ जाएगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, यह यह आएगा, तो इस तरीके से दोस्तों, यह था आपका question number कौन सा था, हमने देखा, question number था, fifth का C part था, तो हमने सब part कवर किये, यह भी एक खुसी की बात है, और अब question number six में आपको बोल रहे हैं कि for what x, यह चोटे चोटे question हम एक साथ कर देंगे, फिर हम important questions पर और ज्यादा से ज्यादा focus कर पाएंगे, six में आपसे पूछ रहे हैं कि for what x, x निकालना है आपको, और यह gp में हैं, कौन gp में हैं, minus 2 by 7, x minus 7 by 2 यह gp में, तो अगर यह gp में हैं, तो आपको मालूम है, second upon first और third upon क्या होना चाहिए आपके पास, second, तो यह हो जाएगा, x upon minus 2 by 7, और यह हो जाएगा, minus 7 by 2 upon x, x उदर बेज देंगे आप, x square minus 7 by 2 into minus 2 by 7, आप इससे को cancel कर दें, 7 by 2 से यह कर देंगे, तो x square 1 आ जाएगा, तो दोस्तो, x की value आपकी आ जाएगी, plus minus 1, I hope कि कोई गलती नहीं है, very good, बहुत अच्छा, तो यह भी कोई गलती नहीं थी, अब आपके पास हैं दोस्तों, question number 6, बहुत चोटे चोटे और सारा अच्छे सवाल है, और भहुत scoring है, अब आप देखिए question number 8, 7 sorry, 7 में आपको sum निकालना है, 7 से sum स्टार्ट हो गए है, तो sum कहां तक का निकालना है, वो भी बूला है उन्होंने, find the sum to indicating term, number of terms, 0.15 plus, 0.015 plus, तब तक आप चैनल, like, share, subscribe जरूर कर दे, खाली ना बैठे हैं रहे, 0.0015, up to 20 terms, तो यह हो गया आपका, और T2 upon T1 निकालने, 0.015, 0.15, तो यह अगर decimal अटाएंगे, तो तीन डिजिट है, तो यहाँ पर आप लिख दे, तीन डिजिट है, तो 1000 लिख देंगे, तीन जिरो लगाएंगे, यहाँ पर दो डिजिट है, तो आप यहाँ पर लगा दे 100, यह से cancel हो गया, 15 से 15 cancel हो गया, 1 by 10 आगया, आप इसका भी चेक कर लें, इसका भी आपको चेक करना जरूरी है, तो T3 upon T2 भी यही आएगा, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लेता, T3 upon T2 भी 1 by 10 आएगा, तो यह R हो गया आपका, R for sure क्या हो गया आपका 1 by 10, अब आपका R जो है वो less than 1 है, तो S, N का formula यह वाला लगाई है, A into 1 minus R to the power N upon 1 minus R, तो यह हो जाएगा, A 0.15, 1 minus 1 upon 10 to the power N, इसमें आप जानते हैं, अब ज्यादा सब्जरी हो नहीं पाएगी, 1 minus 1 by 10, denominator आप calculate कर ले, और इसको चाहें तो आप इसा भी लिखते हैं, थोड़ा बहुत simplify भी कर सकते हैं, तो 0.15 है, तो इसको लिखते हैं 15 by 100, और यह calculate कर लेंगे, तो 10 minus 1, कितना हो जाएगा, आपका 9 by 10, यहाँ पर लिख देंगे, 1 minus 0.1 to the power n, 10 to the power minus n भी लिख सकते हैं, यह 0 से 0 कैंसल कर दे, 3 से इसको कर दे, 3 3 जा 9, 3 5 जा 15, तो यह हो जाएगा, आप 5 upon 30, 5 से इसको कैंसल कर दे, 5 2 जा 10, तो यह हो जाएगा, 1 by 6, 1 minus 0.1 to the power, sorry, extremely sorry, यहाँ पर बोला, आपको 20 तक निकालना है, तो इनकी जागे, आपके पास आएगा, 20, तो 0.1 to the power, यह भी बहुत बड़ी value है, 0.1 to the power 20, मतलब लंबी value है, तो उसको उसी में छोड़ सकते हैं, और चाहें तो आप 10 to the power minus 20 भी लिख सकते हैं, तो it is up to you, अब दोस्तों question number 8 जो है, वो मैं बहुत जल्दी लिख दूँगा, क्योंकि उसमें कोई खास ऐसी बात है नहीं, फिर भी आपको थोड़ा confidence बन जाए, इसके लिए मैं इस बात का ध्यान रखूँगा, कि बच्चों को कोई तकलीफ ना पड़े, किसी को कभी problem आ जाए, तो आप बहुत आराम से देख पाएंगे, तो question number 8 में कोई खास बात है नहीं, रूट 7 प्लस रूट कॉमा, रूट 21 है, और रूट 21 के बाद है 3 रूट 7, आपको निकालना है, sum up to n टर्म्स, n टर्म्स तक का sum निकालना है, तो यह आपका a हो जाएगा, आप यहाँ समझ सकते हो, r क्या होगा, r क्या होगा, root 3 होगा, देखो आप r root 3 है, जैसे जैसे root 3 multiply करोगा, अगली term आईगी, n की value n है, और r का value root 3 है, greater than 1, तो s n आपका हो जाएगा, a rn-1, r to the power n-1, r-1, तो a की value रख दे, root 7, root 3 to the power n-1, root 3-1, आप चाहें तो आप rationalize कर सकते हैं इसको, और अगर आप इसको rationalize कर देते हैं, तो वह से इसमें कोई खास change आएगा नहीं, क्योंकि वह बहुत ज़्यादा अंदर multiply नहीं होगा, तो चाहें तो आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं, और एक बार मैं फिर भी answer देख लेता हूं, कभी आप confused नहीं हो जाए, 9.3 का 8 थे, तो answer देखने से मैं आपको confidence में ले लूँगा, कि हाँ यह ठीक है, बिल्कुल सही है, rationalize किया हुआ है, तो आप भी rationalize कर दीजिए, तो उपर नीचे root 3 plus 1 से कर देंगे, यह भी root 3 plus 1, तो बस इसी को लिखा है, a minus b a plus b root 3 square minus 1 square n a 2 हो जाएगा, बस यह लिखा हुआ है, और कुछ भी नहीं हैं, बच्चों, इतना ही है, तो यह था, आपका question number कौन सा था, एड़ था, और मैं आपसे expect करता हूँ कि 9th और 10th, 9th और 10th, अल्मोस्ट एक जैसे हैं, 8th, 7th, 8th, 9th, 10th, एक जैसे हैं, आप चैन्द में 10th वाला एक नजर आपके लिए कर देता हूँ, 9th वाले में आपको R बोल देता हूँ, 9th में A, 1 है आपका, तो वहाँ capital है लिख लेना, क्योंकि question में small है दिया हुआ है, और R की value minus A है, तो यह आपका 9 था, और एक जटके में मैं SN भी लिखी देता हूँ इसका, यह हो जाएगा A, और R इसमें 1 से बड़ा है, छोटा है नहीं दिया, तो आप कोई सा भी formula लगा दो, सब चलता है, क्योंकि वह दोनों एक ही formula है, बस आप यहाँ पर value लिख दें, 1 minus A to the power N, minus 1 upon minus A, minus 1, तो minus A common ले लेना, बस इतना कर देना, 10th वाला भी ऐसे है, मैं टाइम और चेक कर लूँ, आपको कितना टाइम हो गया, तो 30 minutes हुए हैं, 30 minutes, तो 10th वाला भी आप इसी तरीके से कर सकते हैं, 10th में A आपका है, first term X cube, series आपकी कुछ इस तरह से, X cube, X to the power 5, X to the power 7, तो A X cube है, और R क्या चीज है, this into this क्या होगा, X square से होगा, तो यह आपका formula लग जाएगा, S कहां निकालना हमको, N तक ही निकालना है, A into R to the power N minus 1 upon R minus 1, आप value लग देंगे, तो यह हो जाएगा X cube, X square to the power N minus 1, X square minus 1, कुछ करना नहीं, बस simple है, लिख दें, जो आया है वो लिख दें, X cube, यह हो जाएगा, X to the power 2 N minus 1 upon X square minus 1, ज्यादा सर्जरी की दरूरत है ही नहीं इसमें, अब question number 11, जो है, वो भी ऐसे numerical type का, तो मैंस मैं उसको कर दूँ, फिर हम अगले, जो अगले question से, वो अगले वीडियो में देखेंगे, बस आप 11 एक बार, और शोटा सा पोर्शान है, समझ ले, 11 में लिखा हुआ है, K is equal to 1 to 11, और 2 plus, 3 to the power K, तो बिलकुल आसान है, इसकी value निकालना है, तो इसमें सबसे पहले, K की जगे 1 डाल दे, तो जब K की जगे 1 डालेंगे, तो यह हो जाएगा, आपका 2 plus 3 to the power 1, फिर आप K की जगे 2 डालें, कहां तक डालना है, आपको 11 तक, summation का मतलब है, बीच में plus लगाते जाओ, तो K की जगे 1, फिर के की जगे 2, फिर के की जगे 3, ऐसा कहां तक करना है आपको, 11 तक करना है, तो यह आपका हो गया, यह है, अब इसमें जो 2, 2 हैं, इनको अलग ले लो आप, 2 plus 2 plus 2, कितनी बार हो जाएंगे यह, तो यह हो जाएंगे, 11 terms तक लिख दो, या 11 times लिख दो, तो यह 2 into 11 हो जाएगा, जैसे 2, 2 रूपे आपको 11 बार दिये, तो टोटल कितने रूपे दिये आपको, तो 2 into 11 रूपीज दिये, प्लस, यह आलग ले लो आप, 3, 3 square, 3 cube, यह हो जाएगा आपका GP, है ना, तो यह GP हो जाएगा, तो यह निकालने 3, और इसका common ratio 3, पावर, number of terms 11, minus 1, 3 minus 1, तो 3 minus 1 कितना होता 2, तो यह हो जाएगा आपका, 22 plus, 3 multiply कर दें, तो यह हो जाएगा, और LC हम ले लेंगे, तो यह हो जाएगा, 44, 44, plus 3 to the power 12, minus 3 upon 2, तो 3 to the power 12, दोस्तों, calculate करना पड़ेगा, या फिर आप 3 to the power 12, भहुँआग बड़ी value है, पर हो सकता है, आपकी book में calculate कियो, तो 3 to the power 12, plus, 41, upon कितना हो जाएगा, 2, तो 3 to the power 6 में को, मैंने आपको कहा भी था कि, मुझे याद है, 729 होती है, तो 729 into 729, plus 41, upon 2, तो यह मैं calculator से कर देता हूँ, आखरी question है, इसे करके यह अपन का, निप्टारा करते हैं, तो यह था, 729 into 729, 531, 241, plus 41 भी कर देते हैं, plus, 41, और, divide by 2 भी कर देते हैं, जब calculator हाथ लग गया तो, 265,741, 265,741, मतलब अपने उसमें आगया है, 2,05,741, 2,65,000, 2,65,741, तो यह था, ज्यादा से ज्यादा फाइदा ले ले, और दोस्तों तक बात पहुचा दे, वहां तक बात पहुचा दे, जहां तक बच्चों को सुविधाय नहीं मिल पाती, क्योंकि हमारे देश में, बहुत सारे बच्चे से हैं, जिनको अच्छी teaching, अच्छी लर्निंग नहीं हो पाती है, तो यह जब तक आप आगे इसको बढ़ाएंगे नहीं, तब तक यह चीज बढ़ेगी नहीं, और मेरे पास रह जाए, आपके पास रह जाए, इसका कोई मतलब नहीं, तो विश्यू आल दे बेस्ट,